Hello everybody, welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है, that to be free of cost. And know your state series में आज की फोकस स्टेट है हमारी राजस्थान, द लैंड ऑफ राजपूत्स। और इसमें हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करेंगे, हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखेंगे जहां पे हम स्टेट सिंबल्स के बारे में बात करेंगे, टाइगर रिजर्व्स कौन से हैं राजस्थान में हम उनके बारे में बात करेंगे, UNESCO cultural world heritage site कौन सी है राजस्थान में उनको डिस्कस करेंगे, साथ में कुछ सिटीज के निक नेम्स भी हम देखेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जानेंगे हम राजस्थान के बारे में, राइट। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो राजस्थान उसे द लैंड ऑफ किंग्स या the land of son of Rajput या द लैंड ऑफ राजपूत्स भी कहा जाता है, राइट। अगर हम लोग बात करें, Rajasthan is the largest state of India. Rajasthan जो है वो इंडिया की एरिया वाइज सबसे बड़ी स्टेट है और सेकंड नंबर पे आती है हमारी मध्य प्रदेश। और स्मॉलेस्ट स्टेट कौन सी है हमारी? गोवा। तो मध्य प्रदेश जो है वो सेकंड लार्जेस्ट स्टेट है और लार्जेस्ट स्टेट कौन सी है हमारी? राजस्थान। अब स्टेट एनिमल की अगर हम बात करते हैं तो चिंकारा जो है वो स्टेट एनिमल है हमारे राजस्थान का। स्टेट बर्ड जो है वो ग्रेट इंडियन बास्टर्ड है। देखिए स्टेट एनिमल और हेरिटेज एनिमल में डिफरेंस होता है, तो हेरिटेज एनिमल जो है वो कैमल है, स्टेट एनिमल चिंकारा है, हेरिटेज एनिमल जो है कैमल है, कंफ्यूज नहीं होना है। स्टेट ट्री की अगर हम बात करें तो खेजरी ट्री जो है वो स्टेट ट्री है हमारे राजस्थान का। ओके, अगर हम टाइगर रिजर्व्स की बात करते हैं तो हमारे फाइव टाइगर रिजर्व्स जो है हमारे राजस्थान में कौन कौन सा? Ranthambore, right, Sariska tiger reserve, Mukundra hills tiger reserve, उसके बाद हमारा Dholpur Karauli tiger reserve, Dholpur Karauli, right, okay, Ramgarh Vishdhari tiger reserve. तो ऐसे करके हमारे फाइव टाइगर रिजर्व है, कौन कौन से? Ranthambore, Sariska, Mukundra hills tiger reserve, Dholpur Karauli tiger reserve और Ramgarh Vishdhari tiger reserve. Five tiger reserve हैं अब हमारे राजस्थान में, राइट। अगर हम लोग बात करें, मैं हमेशा बताती हूँ, टाइगर स्टेट है हमारी मध्य प्रदेश और टाइगर कैपिटल है हमारी नागपुर। अब तो ये सबको याद हो चुका होगा, वो है हमारी नागपुर। और सबसे ज्यादा जो टाइगर पॉपुलेशन है वर्ल्ड की वो हमारे इंडिया में ही है। तो इस तरीके से फाइव टाइगर रिजर्व्स हमने देखे हमारे राजस्थान में। ओके, अगर हम बात करें यूनेस्को नेचुरल हेरिटेज साइट कौन सी है राजस्थान में, तो केवलादेव घाना नेशनल पार्क जो है वो वहाँ की यूनेस्को नेचुरल हेरिटेज साइट है राजस्थान की। अगर हम लोग बात करें यूनेस्को कल्चरल साइट कौन सी है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पेरिस फ्रांस में है। तो यूनेस्को कल्चरल साइट कौन कौन सी है? जयपुर सिटी हमारी, जिसे हम पिंक सिटी के नाम से भी जानते हैं, साथ में हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान और उसके बाद द जंतर मंतर। जो ये हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान है, इसमें एक फोर्ट नहीं आता, बहुत सारे फोर्ट्स आते हैं, राइट। तो कौन कौन से फोर्ट्स इसमें आते हैं? चित्तौड़गढ़, चित्तौड़ फोर्ट, ठीक है, कुंभलगढ़ फोर्ट। कुंभलगढ़ फोर्ट के बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट भी है जिसे अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर हमारा रणथंभौर फोर्ट, रणथंभौर हमने देखा एक टाइगर रिजर्व भी है हमारा। गगरों फोर्ट, आमेर का किला हमारा, और साथ में जैसलमेर फोर्ट। तो ये सारे जो फोर्ट्स हैं ये आते हैं हमारे हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान के अंदर। ये सभी जो है यूनेस्को कल्चरल साइट्स हैं। ओके, अब कुछ सिटीज के निकनेम्स देखते हैं। एक या दो से ज्यादा सिटीज के सेम निकनेम्स होते हैं। Okay okay, Paris of India, Paris of India जो बोलते हैं हम जयपुर को बोलते हैं। पिंक सिटी तो हम जानते ही हैं हमारे जयपुर को बोला जाता है। ब्लू सिटी बोलते हैं जोधपुर को, राइट। तो पिंक सिटी कौन सी है हमारी? जयपुर। और ब्लू सिटी कौन सी है? जोधपुर। सन सिटी भी हम जोधपुर को बोलते हैं। तो सन सिटी इंडिया में किसको बोलते हैं? जोधपुर को। व्हाइट सिटी हमारा प्यारा उदयपुर, ठीक है। सिटी ऑफ लेक्स उदयपुर को बोलते हैं, सिटी ऑफ लेक्स भोपाल को भी बोलते हैं। बहुत सारी सिटीज के सेम निकनेम्स होते हैं। Okay, Venice of the East की बात करें तो वो भी हम अपने उदयपुर को बोलते हैं। And golden city of India हम बोलते हैं जैसलमेर को। तो ये बहुत प्यारे प्यारे नेम है हमारे राजस्थान के कुछ प्लेसेस के। अब कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखते हैं हम राजस्थान के बारे में। तो सबसे पहले देखें second largest fortification wall in the world. देखिए फर्स्ट हम बोलते हैं ना ग्रेट वॉल ऑफ चाइना जो है वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट वॉल है। सिमिलरली तो सेकंड नंबर पे जो वॉल आती है वर्ल्ड में वो है हमारे ही इंडिया में कुंभलगढ़ फोर्ट जो है उसकी वॉल। तो कौन सी सेकंड लार्जेस्ट फोर्टिफिकेशन वॉल कौन सी है वर्ल्ड में? Kumbhalgarh. Very important, it's a very nice interesting fact, right, कि जो कुंभलगढ़ फोर्ट है जो वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट फोर्टिफिकेशन वॉल है वो कौन सी है? कुंभलगढ़, राइट। उसके बाद Rajasthan is famous for Thar desert. Yes, India का सबसे बड़ा डेजर्ट कौन सा है? थार डेजर्ट। और वर्ल्ड का सहारा डेजर्ट। ओके, नेक्स्ट है the Pushkar camel fair held annually in the town of Pushkar Rajasthan. और ये लार्जेस्ट कैमल फेयर है। तो लार्जेस्ट कैमल फेयर हमारा कहाँ पे लगता है? पुष्कर राजस्थान में। वर्ल्ड का है ये, वर्ल्ड का लार्जेस्ट कैमल फेयर कहाँ लगता है? पुष्कर राजस्थान में।
नेक्स्ट अगर हम बात करें तो India conduct its first nuclear test. भाई हमारा फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट कहाँ हुआ था? राजस्थान के पोखरन में, पोखरन इन राजस्थान। हमारा जो फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था वो पोखरन टेस्ट, पोखरन राजस्थान में हुआ था और उसको जो कोड नेम दिया गया था वो था स्माइलिंग बुद्धा, ठीक है। तो इंडिया का फर्स्ट जो न्यूक्लियर टेस्ट है वो 1974 में पोखरन राजस्थान में हुआ था। उसके बाद सांभर लेक, सांभर जो है वो सॉल्ट लेक है और इंडिया का लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक जो है, इनलैंड मतलब लैंड बाउंड्री के अंदर जो सबसे बड़ा सॉल्ट वाटर लेक है वो सांभर है। पर ओवरऑल देखा जाए तो चिल्का लेक जो है सबसे बड़ा सॉल्ट वाटर लेक है इंडिया का। और फ्रेश वाटर लेक कौन सा है? वूलर। वूलर जो है हमारे कश्मीर में है और ये इंडिया का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। कौन सा? फ्रेश वाटर लेक, राइट। तो इस तरीके से तो द सांभर लेक जो है इनलैंड बाउंड्री के अंदर अंदर जो सबसे बड़ा लेक है सॉल्ट वाटर वो सांभर है, लेकिन जो कोस्टल के अगर इंक्लूड करें और ओवरऑल इंडिया का देखें तो सबसे बड़ा जो है वो हमारा चिल्का लेक है। ओके, अब एक आती है famous battle, the battle of Haldi Ghati, right. तो बैटल ऑफ हल्दी घाटी किस किस के बीच में लड़ी गई थी? महाराणा प्रताप के, राइट, और साथ में हमारे मुगल एम्परर अकबर के बीच में लड़ी गई थी, राइट। तो बैटल ऑफ हल्दी घाटी महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुई थी राजस्थान के हल्दी घाटी में। अगर हम लोग बात करें one of the most colour को मोस्ट कलरफुल स्टेट है ये, इसे कलर कोडेड सिटीज के नाम से, क्योंकि यहाँ बहुत सारी कलर कोडेड सिटीज है। हमने देखा अगर जयपुर को क्या बोलते हैं, पिंक सिटी बोलते हैं, जोधपुर को क्या बोलते हैं हम लोग, ब्लू सिटी बोलते हैं, राइट। उदयपुर को क्या बोलते हैं, वाइट सिटी बोलते हैं। कितने कलर्स हैं यहाँ पे, राइट। और साथ में जैसलमेर को गोल्डन सिटी बोलते हैं। तो कितनी ब्यूटीफुल कलर कोडेड सिटीज है हमारे राजस्थान में। अगर देखें यहाँ पे करनी माता का टेम्पल है, राजस्थान में करनी माता का टेम्पल है और ये वर्ल्ड का ओनली रैट टेम्पल है। भाई चूहों का भी एक टेम्पल है, रैट टेम्पल, ठीक है, जो है हमारा करनी माता टेम्पल और वो भी हमारे राजस्थान में है। With this last question end of today's session, I hope you liked today's video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.